हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? बढ़िया, मस्त रहिए और एंटरटेनमेंट का मज़ा लेते रहिए। कहते हैं ना कि छोटी बड़ी खबर सोशल मीडिया में चलती रहती है, चाहे वो बॉलीवुड की हो, बड़े पर्दे की हो या छोटे पर्दे की हो। जब छोटे पर्दे की खबरें पाँच यानी कि टॉप फाइव में सर्च होने लगे तो यकीनत है उन खबरों में कुछ तो दम है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, वो टॉप फाइव खबर कौन सी है जो कि सोशल मीडिया में छाई रही ट्वेंटी टू जनवरी को। सबसे पहले मैं बात करूंगी आपकी प्यारी anupamaa शो की। anupamaa जो है इन दिनों काफ़ी सुर्खियों में छाई हुई है। एक तो शो में लीप आया है, बाकी वो अपनी पर्सनल लाइफ को भी कहीं ना कहीं सोशल मीडिया में जो है दिखाती हैं, या ये कहें कि फैंस उन्हें जमकर प्यार देते हैं। ऐसे में जो है कल जब सब जो है राम की पूजा कर रहे थे, राम की वीडियो देख रहे थे, उसी बीच में anupamaa यानी कि आपकी rupali ganguly ने अपने बेटे को राम का जो है कपड़े बनाकर पूरा जो मेकअप है वो राम की तरह कर कर जो है उनकी पूजा की और कहा कि मेरे राम तो ये हैं। क्या बात है भाई, दिल जीत लिया। कहते हैं ना कि शो के साथ आपका दिमाग भी पूरा तेज चलता है। अब बात आती है आपकी प्यारी अंकिता लोखंडे की। अंकिता लोखंडे की खबरें सोशल मीडिया में कल से काफ़ी चल रही हैं और सुबह तो बहुत तेज़ी से वायरल हो गई। वो है कि Ekta Kapoor Naagin में जो है ले सकती हैं अपने नए सीज़न में अंकिता लोखंडे को। ये खबर हर सोशल मीडिया के पेज पर वायरल हो रही है। जैसे जैसे जो है bigg boss का फिनाले आ रहा है, कहीं ना कहीं सितारों में हलचल मच रही है नए प्रोजेक्ट को लेकर, शो से बाहर होने पर या फिर किस प्रोडक्शन के साथ जुड़ेंगी। अब बात आती है अंकिता लोखंडे की पति विक्की जैन की। भाई सुनने में आ रहा है अगले हफ्ते वो घर से बेघर होने वाले हैं। कोई स्टार ना होने के बावजूद भी उन्होंने इतना बड़ा सफ़र किया, ये काफ़ी गर्व की बात है। ऐसे में अब जो है अंकिता बसती हैं और अंकिता जब बसती हैं तो यकीनत है भाई, उम्मीदें काफ़ी हैं कि शायद ये bigg boss की विनर भी हो सकती हैं। फिर बात आती है आपकी krishna tamnna की। भाई ये जो है एकता के शो में, कवच इस शो में नजर आ चुकी है, इन्हें काफ़ी प्यार मिलता है, इनकी हाइट पर मैं फ़िदा हूँ। ऐसे में जो है ये सोशल मीडिया में काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रही है, क्योंकि इन्होंने अपनी सोशल मीडिया पे ऐसी पोस्ट को जो है पोस्ट किया है कि जिसे देखकर सबके हौवे उड़ रहे हैं। जहाँ पे इनका वो लुक देखकर या ये कहें बिकनरी में पहनकर ब्लैक कलर में ये काफ़ी ज़्यादा छाई हुई हैं और फैंस ने इन्हें जमकर बधाई दी है। फिर आती है आपकी सबसे बड़ी खबर की, जिसे सुनकर आप कहेंगे ओ माम ये नहीं हो सकता।
टीना दत्ता की, जिन्हें आप bigg boss के सीज़न में भी देख चुके हैं या फिर हम रहे ना रहे जैसे सोनी के शो पर भी देख चुके हैं या कई अवार्ड फंक्शन में आप उन्हें देख चुके हैं। ऐसे उन्होंने अपने जो हैं बेस्ट फ्रेंड या फिर कह सकते हैं डिज़ाइनर की, जो उनके ड्रेस डिज़ाइनर करती हैं, उनकी पोस्ट सोशल मीडिया पे जो है अपने शेयर की हैं, सभी यादों को जो है शेयर किया है। जहाँ पे खबर आई है कि अब वो इस दुनिया में नहीं रही हैं, जिन्हें देखकर वो बहुत ज़्यादा दुखी हैं या फिर ये कहें कि उनकी यादों को ही वो समेट कर जो है अपने सोशल मीडिया के ज़रिए उन्हें याद कर रही हैं। ऐसे में कहते हैं ना कि मुंबई जैसी शहर में अपने रिश्ते जो बनाए जाते हैं वो दिल के रिश्ते होते हैं, खून के रिश्ते तो जो है आप छोड़कर मुंबई नगरी में आते ही हैं और वहाँ पे आपको दिल से रिश्ते बनाने पड़ते हैं। तो उन्हीं के बीच में जब किसी से दिल से रिश्ता बन जाता है तो यकीन मानिए जब वो जाता है तो कहीं ना कहीं उसकी यादें या फिर जो भी कुछ एक्टिव रही होंगी वो सोशल मीडिया के थ्रू याद किया जाता है, क्योंकि आजकल सोशल मीडिया ही सबसे ज़्यादा जो है ज़रूरी हो गया है। तो ये हैं वो टॉप फाइव बड़ी खबरें। इनमें से आपकी फेवरेट न्यूज़ कौन सी है कमेंट करके ज़रूर बताइए। बाकी जानकारी के लिए डियर लाइक सब्सक्राइब दोनों बनता है।